देहरादून के पुलिस कर्मी ने की भुट्टा बेच रहे बच्चों की मदद दोगुनी कीमत पर सारा माल खरिद जीता दिल कोरोना काल के इस दोर में बहुत से लोग आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं ऐसे लोग घर से ये सोच कर निकलते हैं कि उनका सामान बिकेगा तो घर का चुला चलेगा लेकिन शाम तक सारा सामान वैसे का वैसा ही वापस ले आते हैं वही कुछ ऐसे पुलिस वाले भी हैं जो इस महमारी के दोर में ऐसे मजबूर लोगों की मदद कर दिल जीतने का काम कर रहे हैं ऐसे पुलिस वालों के लिए एक लाइक तो बनता ही हैं वीडियो में आप देखेंगे कि दो बच्चों सडक पर भुट्टे बेच रहे हैं ये अपनी मा के लिए पैसे इकटे कर रहे हैं जब शिशुपाल इन बच्चों के पास से गुजरे तो खुद को इनकी मदद करने से रोक नहीं पाएं और इन बच्चों से सारे भुट्टे खरीद लिए आप इस तस्विर में देख सकते हैं कि भुट्टे के बदले शिशुपाल बच्चों को 200 रुपे देते हैं तथा कहते हैं कि अब सीधे घर जाना क्या कहेंगे आप इस पुलिस कर्मी के बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ये वीडियो अब लोगों का दिल जीत रहा है लोग इस वीडियो को देखकर शिशुपाल जैसे पुलिस कर्मीों को सलाम कर रहे हैं हम भी शिशुपाल के इस कदम की सरहाना करते हैं इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे और लोग भी इन पुलिस वालों से प्रेरणा लेकर दूसरों की मदद करें ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले